करेंगे इसके का बारागा आजा मक्ता नहीं रूर पर नहीं जा रहे है i.e. ओर मासली P-O-D-M-A-S P stand for प्रैकिट, O stand for और, D stand for दिश्टन, M stand for मल्लिक्लिक्षिश्ट, A stand for अदक्षिश्ट, S stand for अद्ध्टिश्ट, इसके का है ती का मतलब ब्रैक्टिक है, O मतलब O, D मतलब division, A मतलब multiplication, A addition and subtraction इतना दो हमने प्रिमास सब्तो हमने कल भी पढ़ दी आता, ठीक है, रेक नया है D & O अब देखो बच्छो, ताइप ओफ ब्रैक्टिक्स, यानि इस उत्ते ताइप के ब्रैक्टिक है यहां पर चाह थाइप डैक्टिक्स कुलेगे, सबसे first नमर पर बार उलता है, यह बार ब्रैक्टिक्स को यह होता है इस नहीं यहां पर जाएप नंपर मैने ले लिया लिए 5, एक नंपर मैने ले लिया 3 और उपके उपर मैंने बार लगा इसको बोलते हैं बार लगा ओके रुच्छो next नमर पे आपने हमारा second नमर पे round brackets और small brackets यह आपको round brackets का सिंबर है अच्छो third नमर पे आपको curly brackets यह आपको curly brackets का सिंबर है इस track से होने का, इस track से end च्छिक्या fourth नमर पे है square brackets और big brackets यह आपका square brackets का सिंबर है च्छिक्या करना है आपको सबसे पहले और फी four brackets और solve करना है सबसे पहले हम यह देखेंगे कि अगर आपको numerical expression में फी four brackets है तो आपको उसको sort करना है और मैंने आपको बताया, bracket भी four brackets को उसको उसको करना है तो अगर सबसे पहले हम bar brackets है तो bar brackets को solve करेंगे next number पे round brackets को solve करेंगे third number पे curly brackets का नमतर आएगा, fourth case की रचाए okay off और off, त्री फिरस के बाद हम division second number पे off के property लगाएगे, off का rule लगाएगे third पे हमें division का rule लगाएगे, fourth पे multiplication का rule लगाएगे fifth पे हम addition का rule लगाएगे, और sixth पे हम subtraction का rule लगाएगे in 이번 पे क्याकल्क्रत हमें में, the mid kal expression है नचई क्याक्रत多ए is six, divide bracket कोसा bracket अब अचंच है समोलääप्ण रापित या आ इसको खना बह सकते है round bracket पह सकते है ठीक है यह इसको simple खा ना तो यह दोनों किसमें clause है small bracket यह round bracket को clause है ठीक है बच्छो 6 divided bracket और under bracket ते का निकल खा है 6 minus 3 ठीक है अब इस numerical expression called solter ते कुछ बार्ट मार्स रोल के आजाओ आप पहले क्या करता है बार्ट मार्स अबकर 3-4 bracket है तो सबसे पहले आप 3-4 brackets को solve तो इस numerical expression में हमारे पास 3-4 bracket है यहाँ पर इस bracket के अंदर इस problem है तो सबसे पहले हम यहाँ पर आप करेंगे तो इस bracket के अंदर इस bracket के अंदर जो भी कुछ लिखता होगा उसको सबसे बार्ट सॉल करें तो यहाँ पर इस पर 6-3 आप तो इस पर सबसे पहले हम यहाँ पर इसमें जेशको सबसे करेंगे क्यूक्य 4 पर मस्वर सबसे अंदर इस पर इस बार्ट सो छल करेंगे तो इस पर इस पर सबसे करेंगे तो हम शाँ म मइदस करेंगे तो जासे घड़े हम महाँ अ पर यहाँ, assists क्युक्त 6 में से 3, 4 माइनस 11, 3 आप D काताम हो गया ना यहांपर ब्रैक्ट काताम हो गया यहांपर small bracket हजा देगे M4 Multiplication और D4, divison, यहा देखो मुच्छो, D and D, 3rd number के आपका 3, D4, divison, यहा देखो मुच्छो करिये divison का символ है, यहाँ, divison का символ आपको दित्र है, यहाँ पर, यहाँ पर ग्या करोगे, 6, 4, जब आप 3 से डिवाइट करो आपके हैं, तो बच्छो 3 तुम्दा क्या होता है, 6, तो यहा प्रहकेशन का आप सुद्धिया पर यहां भी प्राटिट था जो भी था उसको सॉल्व करना था जो करने के बागद नहीं कर दिया अपर जो आया फिर उने लाक्स चेक डिया और नहीं दा और रभा फिर भी रम दिया पर दखा अपर दिया पर अच्छो आपको बताया कर दो तो ते खुल ये फस्स्नमबर पहफ्लाई करें, बार बार डाटिय के कं न सटंडी के मेर डाटिय पहफ्लाई यह स्टंबर कलेंम घर्लह पे यह कॉंसर डाटिय के पच्छो? करली डाटिय ल्सक्षपर पे आपका स्कार डाकट 바acki it स्मॉल डाकट पर देखो इसका यहां पर देखो पॉड मास क्या करता है चैट किया करवाएंगे जब आपको इसको आपको पॉड में कही ब्रैकेट का सिंबल है तो यहां बच्छो ब्रैकेट का सिंबल या आता है तो सबसे पहले इनों यहां पर अपना रियो रप्लाई करें जब आप 5 में 13 को आड करोगे इसी प्रैक्रिक के अंदर आपको देखो 5 प्लस 13 प्रैकेट का पाइप में 13 को आड करेंगे तो बच्छो कितना होता है 18 प्रैकेट का और इसको विल्कुल से प्रैकेट कि दिखो आप छो देखो ओफ और थो है नहीं आपा P for Division यहां पर देखो कगी डिवाईड का सिंबल है इसके तो इसको बच्छो इन दो नमब्र की विच्छ में हमारा डिवाइड का सिंबल है तो बच्छो आपर इसके से डिवाईड करवादेंगे जब आप 18 को 3 से बच्छो डिवा तो यहां पर होड़ा 6 आगया इस numerical expression काम से बच्छो आपको बताओ जा कि हुने सबसे पेले क्या किया बच्छो और हुने सबसे पेले बॉर फासूर में देखा B4 bracket कि numerical expression का हमार पा bracket है या नहीं है तो यहां पर हमार पास numerical expression में bracket खा और किस राप गट था पच्छो श्माल ब्रैकेट था तो हमने सबसे पहले B4 bracket करों अप्लाइ कर दिया इसको बेखो सेम राट देखा और हमें ही आपकर लेखा और अफटो हैं हम आपकर देखा अपकर जेको आपकर देखा तो देखा D4 division पर अगरे है तो इस नो भाड़ा इस राट ने चापको SIT next day motion 3 बद्पे पहले फिट को ही 6 रॉं पोड माल ब्रैकेट लो चटक करो 1 समबर पे कहताता है ब्रैकेट लेको राट इस को भाड़ा इस राना, तो इसको बेखो सेम लिखे ले अपना इस ब्राइकिटको में वुम्हे शॉल पुर्म तो देटो में जिगां वीचो ब्राइकिट के अंदर एको क्या रहे करता और थे? देखो फाइव- स्री तो ब्राकिटको सॉल करने का मतलर ही होता हfik सिर्दी ब्रैक्ट के अंदर जो बीचीज ऊपती है, उसको solve करने का मत्तलब लियो जो होता है जो ब्रैक्ट के अंदर एक हैसे 5 plus 3 है, तो इसको solve करना है जापि 5 minus 3 या plus 3 या कुछ मि लगा लो तो 5, 3 कितने होते हैं 8 होगे, 8 होगे आपका, तो जब हम इसको solve करते हैं तो इस ब्राकिट से बाहर निकल जाएगा Similarly है आपने इको, कर उन 5 में से 3 इसको माइनस करेंगे, सब ब्राकिट करेंगे, तो कितना आज़ा बचल 2 और यह 2 ब्राकिट से बाहर निकल जाएगा अब आपका ब्राकिट यहाँ पर निहीं देगे का, चिक्क्या अब देको, D4 ब्राकिट का, कोड माउस का उने पहला रूल अप्लाई कर दिया D4 ब्राकिट अब भी ब्राकिट करूँ झाँगे ना, ब्राक्स से बाहर नो, का करते को मिना, O4 O चिक्क्या यहां पर असमा बत्व बच्छों मुल्टीप्लिकिशन ही होता है ठीक है? अब 3-4 दिविजन तो यहां पर देखा मुच्छों गाहे दिविजन का सिंबर है इंग लो नमबरों पर बच्छों इंग लो नमबर्स के वीच में दिविजन का सिंबर है तो हम अपना रूल यहां पर अप्लाइब रूल इसको विल्कुँ सेम लिप लेगी आँए और आम 4 को 2 से किवाड करवान लेट तो 2 1 जा 2, 2 2 जा 4 तो 2 2 जा 4 पे यहां पर इतना गया गैंसल हो गया तो यहां पर 2 जा गया A for addition देखो addition चाख करो क्या पर इन दो नमबर के बिच्व निच्व एडिशन का फिंबर है तो उसना पर इसमें 15 में तूपो add कर देए क्यों जाएंगे बच्चो 17 क्या इस हमारे को रास्टेशन कांसर तो 7 देखो बच्चो इस question number 4 को देखो सबसे पहले हम क्या देखे हैं अपना board mass rule के according देखेंगे कि हमारा सबसे पहले क्या होता है क्या था सबसे पहले before bracket चेक करो यहां पर इस bracket है इस question में हाँ देखो बच्चो यहां पर आपको 2 bracket दिख रहे है एक तो यह वाला कुन सा bracket है बच्चो अब आपको यहां पर 2 bracket दिख रहे हैं अभी जब हमने पहले question solve किया तो उसमें एक ही bracket था तो यहां पर 2 bracket है तो अब यहां पर आजाओ बच्चो यहां चाथ करो ठीक है सबसे पहले को सा वाला bracket solve होता है बच्चो bar bracket second number पे small bracket third पे curly bracket fourth पे square bracket यहां पर भी लिखात खाना में first number पे आपका bar bracket second number पे small bracket third पे आपका curly bracket fourth पे आपका square bracket ठीक है रुच्चो आप देखो यहां पर कौन सा bracket है रुच्चो small bracket है रुच्चो small bracket है रुच्चो 7-2 तो हम सबसे पहले अपना रूड यही पर अप्लाइगा ठीक है board mask का before bracket rule सबसे पहले यह वाला open होएगा सबसे पहले कौन सा bracket रुच्चो small bracket open रुच्चो इसकी open होने के बाद के रुच्चो curly bracket open रुच्चो 20 वित्को same लिखेंगे minus 15 divide अब यहां पर अपना small bracket open करेंगे small bracket पी कहा रुच्चो 7-2 यानि 7 में से 2 रुच्चो रुच्चो 5 ठीक है अब अब जो आप पर small bracket open हो चुका है इसके अंदर जो भी 7 में से 2 को minus किया 5 रुच्चो तो यहां पर अब हमें bracket लगाने की जोड़रत नहीं रहा 7-2 small bracket के अंदर रुच्चो तो इसका 5 रुच्चो साग में से 2 minus किया 2 subtract किया तो कितना रुच्चो 5 रुच्चो अब हमें इसको इस type से लिखने की जोड़रत रुच्चो क्योंकि हमने इस bracket को solve कर लिया तो आप यह वाला symbol नहीं लगाएंगे आप bracket को नहीं लगाएंगे यह bracket से बाहर भी कर जाएगा तो यह 5 रुच्चो आपके देखो बच्चो आपको हमें कौन सा अभी भी bracket तो नहीं रह रहे नहीं यहाँ पर bracket का rule अभी भी रहल है क्योंकि यहाँ पर हमारे पास curly bracket अभी भी यहाँ पर यह चीज कर लिए bracket में है तो हम यहाँ पर अपना curly bracket को solve करेंगे तो इसमें क्या है 15 divided 5 यह रिक्रक्या ना तो 15 को बच्चो जब 5 से divide करवाते है तो कितना आता है 5 5 जा 5 5 5 जा 10 5 3 जा 15 तो यहाँ पर कितना आगा बच्चो 3 और यह bracket भी open हो गया ठीके अब देखो बच्चो B for bracket अब इस question में यहाँ पर देखो कोई bracket दिख रहा है आपको? नहीं तो हमारा B for bracket करो एक complete program O for off यह तो है नहीं यहाँ पर O for off off लिख रहा है आपर? नहीं B for division भी नहीं है M for multiplication भी नहीं है आपर A for addition भी नहीं है यहाँ पर दो numbers के बीच में Last में देखो बच्चो S for subtraction दे रखा है जो तो यहाँ पर दो numbers के बीच में subtraction का sign है subtraction का symbol है तो हम इस last one भी रूख है तो 20 वेसे बच्चो लब 3 को minus कब देया subtract करके तो कितना आता है 17 20 minus 3 20 वे 17 इस grammatical expression का अंसर इतना आगया बच्चो 17 तो बारा देखे ओ सबसे पहले हम अपने इस रोल पर आते हैं Board Mass रोल पर लोल पर B for Bracket यहाँ पर वच्चो इस कोशन में 2 types के bracket 1 अपका Small Bracket 1 अपका Courtney Bracket हम यहाँ पर check करेंगे कि सबसे पहले small bracket वाली value को solve करते है, curly bracket वाली value को solve करते है. तो यहाँ पर फिच्छो दे रखा है, small bracket पहले solve होता है, पहले bar bracket होता है, लेकिन यहाँ पर bar bracket तो नहीं है, तो फिर हम अपनी question के coding दे किनी कौन सा parallel solve हो रहा है, यहाँ पर तो two types के bracket है, एक हमने question में दिखा है, small bracket, तूसरा दिखा है curly bracket, तो हमारा पहले small bracket वाला solve करते है, तो question के 7-2 जो है, वो small bracket के हम दर है, तो 7-2 को माइनस करें, कितना आता है पच्छो, 5, तो यह लिख दिया, फिर हमने अपना curly bracket उपन किया, फिर हमने देखा, यह जो जितनी भी है, यहाँ पर दो numbers के बीच में, ऐसा curly sign symbol नहीं है, तो mask प्लाव है, as for subtraction, तीक है, वह यहाँ पर इन दो numbers के बीच में था, सब्सक्राइब को माइनस कर दिया, 17 आगया, इस नहीं नहीं तालक्स बीचिन का उच्छो, आपको इतना गया, 17. बिच अखो प्चों, यह आपको फिफ्थ portion देखो, 20 minus, यह आपको क्ळी ब्रैक्टि ब्रैकित वह यहां पर open हो रहा है, और यहाँ पर क्या हो रहा है, क्लॉज हो रहा है, अब इस क्लॉजी बैकित में भी आपको value देहीं हैं, और यहां पर क्या है, ठीक है, small bracket पे देखो क्या है, 7-2-1, small bracket plus and then curly bracket plus. अब बच्चो इतको bond mass rule के coding देखो क्या आएगा, before bracket. अब यहाँ पर इस portion में अमार पर two types के bracket है, पहला कुंसा प्रेपी पापका, small bracket, दूसरा कुंसा bracket है, curly bracket. तो यहाँ पर देखो बच्चो, पहले number पे आपका बार आपता है, लेकिन यहाँ पर तो कहीं बार है नहीं, तो दूसरे पर कौंसा solve होएगा, बच्चो, small bracket solve होएगा, तो हम अपना small bracket को यहाँ पर solve करेंगे, इसको बिलकुल same लिखेंगे हम, ठीक है, और curly bracket को open करेंगे, 18 ब divide का symbol बिलकुल same आएगा, small bracket solve करना है बच्चो, हमें सबसे पहले, ठीक है, तो यहाँ पर small bracket में आपके पास जो value है, वो क्या है बच्चो, यहाँ देखो, 7 minus 2 plus 1, यह आपका small bracket है, ठीक है, और small bracket close, तो इसको आप solve करते हैं, तो क्या होता है बच्चो, देखो, 7 और 1, दोलो plus का है, ठीक है, तो पहले ही add हो जाएगा, बिमास rule हमने पढ़ा था ना, उसकी according is small bracket को solve करें बच्चो, बिमास rule यह ठाकता है, पहले addition करेंगे, फिर बार में subtraction करेंगे, तो 7 of 1 के बीच में property रगा देंगे, 7 of 1 हो गया, आपका 8, और minus 2 को बिल्खु सेम लिख देंगे, 8 म आपका यह small bracket open करने के बाद, 6 आपका है, ठीक है, यहां में नहीं हुआ था यह open, अब हुआ है, लास्ट को जापका, क्योंकि यहां पर अभी तो minus 2 बच रहा था ना, तो यहां पर, 8 में से 2 को minus 6 आगया, यहां पर आपका small bracket open होगा, तो इस expression को, इस value को जब आपने solve किया, आपका कितना है बच्छो, 6, आपको यह 1 पर ही करने है, आप इसको लापर ऐसे ही लिख सकते है, 7 plus 1, 8, 8 minus 2, 6, डार्ट भी लिख सकते है, sideways all way करके भी देज, ठीक है, तो आपका यह कितना है बच्छो, 6 आपका कितना है, बच्छो, 6 आपका क्या दे रहा है, और यहां पर क 24 ब्रैकित तो कहता बुआ ही यहां, 2nd जो curly bracket में उसके अंदर जो value है, इसको सौन, 20 minus 18 और 6, 18 divided 6, curly bracket में आपके 18 divided by 6 लिखाँ है, तो इसको देखो, 6 की table में बच्छो 18 कितने पर आता है, 3 पर, जब आप इसको 3 लिखेंगे तो आपका यह curly bracket open हो जाएगा, त्युकि, इसके अब देखो बच्चो, P for bracket यहां पर बच्चा नहीं है, O for O भी आपर नहीं बच्चा, P for division की property भी आपर नहीं लगाने है, क्योंकि दो नंबर के बीच में, divide का symbol नहीं है, M for multiplication भी नहीं है, A for addition भी नहीं है, last में अदब थे है, X for subtraction, तो यहां पर subtraction का symbol आई इन दो numbers की बीच में, तो जब बच्चो आप 20 में से 3 को subtract करोगे, तो कितना आगा बच्चो आपका, 70, ठीक है, तो आपकी इस numerical expression का answer कितना आगा बच्चो, 70, बच्चो आप इस types के sums को try करना, ठीक है, और इसे next video में हम इसके आगे के sums को solve करेंगे, इ आपकी बच्चो